Hello everyone, welcome back to my channel Taramadhu ki Rasoi. तो फ्रेंड्स, आज मेरे एक कस्टमर ने मेरे एक video को देख करके मुझे बोला है कि आप मुझे ड्रैगन फ्रूट के flavour वाला केक बनाकर दीजिए, हमें टेस्ट करना है। डेकोरेशन आप अपने हिसाब से कीजिए, बट हमें केक प्लीज तीन सौ रुपये में बनाकर दे दीजिए। तो भाई उनकी डिमांड को पूरा भी करना है, आप लोगों के लिए कुछ नया भी लाना है, तो बस इसी फिराक में मैं इधर उधर घूमती रहती हूँ। तो ले आई हूँ मैं ड्रैगन फ्रूट और इसकी वैसे flavour की केक बना करके एक बहुत ही बढ़िया सी recipe और डेकोरेशन मैं पहले भी आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ। तो आज फिर से वही केक स्पॉन्ज बनाएंगे, पर डेकोरेशन आज कुछ अलग करने वाले हैं और ऐसी डेकोरेशन करूंगी फ्रेंड्स कि आपको मजा आ जाएगा। आप सभी को पता है मैं हर बार अपने चैनल पर कुछ ना कुछ आपको रोजाना नया सिखाने की पूरी कोशिश में रहती हूँ, तो आज भी आप निराश नहीं होंगे, कुछ अलग ही सीख के जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने एक ड्रैगन फ्रूट ले लिया है और इसको हाफ कट करके ना आधे का हम पल्प का मिक्सचर बनाएंगे केक के बैटर को बनाने के लिए और आधा हम अपनी फिलिंग में यूज करने वाले हैं। वैसे इस फ्रूट का कोई खुद का flavour नहीं होता, बट अगर आप इसे किसी फ्रूट के क्रश के साथ कॉम्बिनेशन में बनाएंगे तो ये आपको बहुत टेस्टी लगेगा। तो सीजन में जब भी सस्ता मिले या आपको आसपास कहीं मिल जाए, इजीली अवेलेबल हो जाए, तो एक बार जरूर ट्राई करके देखिएगा, क्योंकि देखिए हर चीज को ट्राई करना तो हमें बनता है। और यहाँ पर देखिए मिक्सर में मैंने उसके पीसेस डाल दिए हैं ड्रैगन फ्रूट के और लगभग दो ढाई चम्मच मैंने चीनी भी डाल दी है, सो that ये थोड़ा मीठा हो जाए और इसका एक मिक्सचर बना लिया। ये देखिए पानी जैसा ये बन जाता है, जैसे तरबूज को पीसने पर केवल पानी पानी ही निकलता है, बिल्कुल वैसा ही ये निकलता है। और इसमें छोटे छोटे काले काले आप ये जो देख रहे हैं ना, इसके बीज होते हैं। तो ये अगर मुंह में आएंगे तो वो कुछ ठीक नहीं लगेगा, दांतों में भी फंस सकते हैं। तो बेटर है आप इस मिक्सचर को छान लें। छानने से जितने भी ये बीजों का छिलका होगा वो निकल जाएगा और आपके पास एक बढ़िया सा ड्रैगन फ्रूट का पल्प वाला मिक्सचर बन जाएगा। फ्रेंड्स, वैसे तो मार्केट में भी आपको किसी टिंड फॉर्म में मिल जाएगा, बट ताजे फल का जो चीज बनाने का flavour है वो अलग ही है। तो नाप लेते हैं यहाँ पर कितना तैयार हुआ है। तो लगभग ये आधा कप हमें पल्प मिल गया है और इतना ही हमें चाहिए मिक्सचर एक आधा केजी केक के लिए। तो अभी क्या करते हैं, इसमें से आधा लगभग वन फोर्थ कप हम डाल देते हैं अपने बाउल में और फिर वन फोर्थ कप हम जरूरत के हिसाब से अपना बाद में ऐड करेंगे। और अब मैं इस मिक्सचर के अंदर तीन टेबलस्पून ऑयल डाल दूंगी, क्योंकि आज हम मार्केट के प्रीमिक्स से नहीं बल्कि घर के मैदे के यानी कि स्क्रैच से ही केक बना रहे हैं, तो उसमें ऑयल थोड़ा ज्यादा डलता है, तो मैंने तीन टेबलस्पून ऑयल डाल दिया है। अब आधा कप हमें पिसी हुई चीनी का पाउडर डालना था, बट तीन टेबलस्पून हम ड्रैगन फ्रूट के मिक्सचर में भी डाल चुके हैं, तो उतना हल्का सा कम करके मैंने यहाँ चीनी का पाउडर डाल दिया है। अच्छे से इसको कर लेंगे मिक्स। और यहाँ पर ध्यान देने वाली बात फ्रेंड्स ये है कि अगर आपका चीनी का पाउडर पतला नहीं हुआ, बारीक आपने नहीं पीसा, तो आपका केक जो है वो ब्राउन हो जाएगा, क्योंकि चीनी जो है कैरेमलाइज हो जाती है, तो उसको बारीक पीस करके ही ऐड कीजिएगा। अब इसके ऊपर फिर से मैंने छन्नी रख दी है और उसमें डाल दिया मैंने एक कप मैदा, लगभग 120 ग्राम। टेस्ट के लिए मैं इसमें ये जो नेस्ले का एवरीडे का डेयरी वाइटनर आता है मिल्क पाउडर, वो डालूंगी। तो दो से तीन टेबलस्पून आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तीन टेबलस्पून में और अच्छा टेस्ट आएगा, तो मैंने तीन ही डाल दिया है। साथ में मैंने एक टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर भी डाल दिया है, सो that मेरे केक का टेक्सचर काफी बारीक आए। उसी के साथ वन टीस्पून डाल देंगे बेकिंग पाउडर और हाफ टी स्पून डाल देंगे बेकिंग सोडा। ये जो मेजरमेंट है फ्रेंड्स वो एक कप मैदे के मेजरमेंट के हिसाब से, जिससे आपका आधा केजी का केक रेडी होगा, मतलब स्पॉन्ज साढ़े तीन सौ ग्राम का रेडी होगा।
और क्रीम लगाने के बाद, डेकोरेशन करने के बाद आपका आधा केजी का केक रेडी होगा। वहीं अगर आपको एक केजी का केक बनाना हो तो जितना मेजरमेंट मैंने बताया उसको आपको डबल करना होगा। तो यहाँ पर अब मैंने देखिए मिक्सचर को मिक्स किया है और अब लिक्विड इसमें कम हो रहा है तो जो पल्प हमने बचा के रखा था वो भी इसमें ऐड कर देंगे और इसे मिक्स करेंगे। अब जरूरत के हिसाब से आप इसमें पानी या दूध भी डाल सकते हैं। मैं सजेस्ट करूंगी आप इसमें पानी ही डालें, दूध से फिर इसका जो flavour है वो छुप जाएगा। तो हमने पानी डाला है, अच्छे से बनाएंगे इसका स्मूथ सा बैटर। और ड्रैगन फ्रूट क्योंकि बाहर की तरफ से कुछ पिंक कलर का होता है तो मैंने सोचा इसमें कुछ पिंक कलर डाल देती हूँ सो that sponge में थोड़ा सा कलर आ जाएगा। तो यहाँ पर मैंने flavour तो वनीला डाल दिया है क्योंकि ड्रैगन फ्रूट का जैसे मैंने बताया कोई टेस्ट नहीं होता, और एक ड्रॉप मैंने डाल दिया है पिंक जेल कलर। अब इस बैटर को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे, कोई भी लंप नहीं रहना चाहिए। कंसिस्टेंसी आप चेक कर सकते हैं, गाढ़ा नहीं होना चाहिए बहुत, नहीं तो आपका केक जो है ऊपर से क्रैक हो जाएगा। पतला हो गया तो भी बहुत ज्यादा फूल करके सिंक हो सकता है। तो बिल्कुल करेक्ट कंसिस्टेंसी का होना भी बहुत जरूरी है। चलिए बैटर रेडी है, अब इसका केक टिन रेडी कर लेते हैं। तो छह इंची के बर्तन में मैं यहाँ पर ऑडी का ये जो इको बेक baking पेपर आता है उसका सर्कल फॉर्म में कट करके पेपर सेट करूंगी, सो that इसमें ऑयल और बटर लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और ये बहुत ही अच्छा पेपर होता है फ्रेंड्स, आप ट्राई जरूर कीजिएगा इसे मंगा करके। इससे केक भी डिमोल्ड इजीली होता है और ये चिपकता नहीं है और साथ ही ये इको फ्रेंडली भी है। तो पेपर हमने सेट कर दिया है अपने छह इंची के बर्तन में। सारा स्मूथ सा बैटर, ये देखिए कितना बढ़िया शाइनी हमारा बैटर रेडी हुआ है और कोई इसमें प्रीमिक्स नहीं है, स्क्रैच से मैदे से हमने बनाया है। तो जो लोगों को प्रीमिक्स का टेस्ट अच्छा नहीं लगता वो लोग मैदे से बेझिझक केक बना सकते हैं। टेक्सचर की मेरी फुल गारंटी है, आप इसी तरीके से बनाइएगा और प्रीमिक्स वाले कस्टमर्स को आप प्रीमिक्स का केक दे सकते हैं। तो यहाँ पर अब मैं इस केक को अपने Agaro के 25 लीटर ओटीजी की मिडिल रैक में नीचे की रॉड्स को ऑन करके बेक करूंगी। इसमें केक बहुत ही बढ़िया से राइज होता है। तो अगर आप एक बेस्ट ओटीजी की तलाश में हैं तो आप इस ओटीजी को परचेज कर सकते हैं। इसका online purchase link description box में है। तो यहाँ पर बढ़िया से हमारा केक देखिए राइज हो गया है। तो यहाँ पर अब इसको हम इजीली डीमोल्ड कर लेंगे और यहाँ देखिए केक का कलर हल्का सा ब्राउन आया है, वो क्योंकि हमने पिंक कलर और इसमें ड्रैगन फ्रूट का जो पल्प डाला है उस वजह से। और जो जनरली मैदे के केक होते हैं फ्रेंड्स, उनका जो कलर होता है हल्का सा ब्राउन होता है इन कंपैरिजन टू प्रीमिक्स के केक। तो टोटली चॉइस आपकी, आप किससे केक स्पॉन्ज अपना रेडी करना चाहते हैं। वैसे मैं तो कहूंगी प्रीमिक्स से स्क्रैच का केक काफी टेस्टी होता है क्योंकि वो घर का बना होता है, बट कस्टमर्स को आजकल ना बेकरी वाला ही केक पसंद आता है। और बहुत लोग बोलते भी हैं मैम आप मैदे से केक बना लेती हैं तो प्रीमिक्स से फिर क्यों बनाती हैं। तो ये टोटली फ्रेंड्स डिपेंड करता है कस्टमर की डिमांड पर। मुझे दोनों में बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट जैसा कस्टमर मांगेगा मुझे वही चीज देनी होगी अपना काम आगे बढ़ाने के लिए और उनको सेटिस्फाई करने के लिए। क्यों, आप भी यही कहेंगे ना। तो यहाँ पर देखिए स्पॉन्ज रेडी है, तीन लेयर कट भी कर ली है। अब इसके हिसाब से मैं 250 ml लगभग क्रीम विप करूंगी और यहाँ पर थोड़ी क्रीम विप करूंगी फ्रेंड्स, क्योंकि मेरे पास पहले से ही थोड़ी सी क्रीम रखी हुई भी है कल की, तो क्रम कोटिंग में वो यूज हो जाएगी और डेकोरेशन में मैं ये क्रीम यूज़ कर लूँगी। तो मैंने 200 सौ क्रीम को ही देखिए अपने stand mixer में व्हिप कर लिया है स्टिफ पीक आने तक, ये देखिए। और हाँ फ्रेंड्स, कई लोग बोल रहे थे कि मैम जब मैं केक की आइसिंग करती हूँ तो मेरी क्रीम में ना क्रैक्स आ जाते हैं, केक ड्राई हो जाता है, फ्रिज में रख दूँ तो और भी ड्राई हो जाता है। तो यहाँ पर आपको एक जरूरी टिप देती हूँ, जब भी आप केक की आइसिंग या क्रम कोटिंग कर रहे हो उसकी क्रीम को थोड़ा कम विप किया कीजिए और जो डेकोरेशन में फ्लावर वगैरह वाले क्रीम होती है उसमें थोड़ी स्टिफ पीक वाली क्रीम चाहिए होती है। तो आइसिंग में सॉफ्ट पीक वाली क्रीम रखिए। अगर लगता है कि क्रीम बहुत टाइट हो गई है तो उसमें हल्का पानी या फिर नॉर्मल whipping cream डाल करके भी आप उसे सॉफ्ट बना सकते हो, उससे आइसिंग करने में आपको आसानी होगी। तो यहाँ पर बोर्ड के ऊपर देखिए मैंने एक केक की लेयर रख दी है, चीनी पानी के मिक्सचर से उसको थोड़ा मॉइस्ट कर दिया है। अब उसके ऊपर मैंने क्रीम की एक पतली सी लेयर लगा दी है। अब क्योंकि ये आज ड्रैगन फ्रूट के फिलिंग वाला केक है और उसका कोई flavour खुद का नहीं होता जैसे मैंने पहले बताया, तो मेरे पास यहाँ चेरी का क्रश है, वो मैंने इसके ऊपर डाल दिया और ये थोड़ा कॉस्टली आता है, पल्पी फॉर्म में आता है, तो अगर आपके आसपास मिले ट्राई जरूर कीजिएगा। चेरी का भी एक बहुत ही प्यारा सा flavour है और इस ड्रैगन फ्रूट के साथ मिलकर के तो और भी गजब का आता है। वैसे मैंने पहले भी ये जो केक बनाया था ना उसमें भी यही किया था और लेगा तो उसके मुंह में जब ये पूरा का पूरा ड्रैगन फ्रूट का पीस आएगा तो मतलब क्रंची सा उसको टेस्ट आएगा और मजा आ जाएगा। अब दूसरी लेयर मैंने फिर से रखी है, सेम वही प्रोसेस रिपीट करेंगे, मॉइस्ट करेंगे और अब इसके ऊपर क्रीम लगाएंगे, क्रश और ड्रैगन फ्रूट की फिलिंग और फिर केक की फाइनल लेयर लगाएंगे। तो यहाँ पर देखिए फिर से मैं थोड़ी थोड़ी क्रीम लगा रही हूँ। तो बहुत सारे लोग ना मुझे कमेंट कर रहे थे कि मैम मेरी क्रीम फट जाती है और मेरा केक ड्राई हो जाता है। तो देखिए सजेस्ट तो मैं आपको हमेशा यही करूंगी कि केक को बनने के बाद बहुत ज़्यादा देर तक फ्रिज में ना रखें, थोड़ा सा सेटल करना हो बस उतना ही रखें। एक एक दो दो घंटा अगर आप केक को फ्रिज में रख देंगे तो उसका सारा जितना मॉइस्चर है वो ड्राई हो जाएगा। अगर आपने क्रीम थोड़ी ज़्यादा स्टिफ पीक वाली बीट की होगी तो वो और भी ज़्यादा ड्राई हो जाएगी और कभी-कभी तो फिनिशिंग के बाद केक पर क्रैक्स भी आ जाते हैं। तो वो सारी परेशानियां आपकी दूर तभी होंगी जब आप उसको हल्के नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर रखेंगे। बहुत ज़्यादा गर्मी हो तो आप केक फ्रिज में रखिए पाँच दस मिनट के लिए, उससे ज़्यादा ना रखें। मैं तो कभी भी अपने केक को बहुत देर के लिए फ्रिज में कभी नहीं रखती हूँ। और यहाँ पर देखिए मैंने फाइनल लेयर भी रख दी है, इसका कलर थोड़ा डार्क ब्राउन आया है because of dragon fruit, but कोई बात नहीं, क्रीम के बाद आप इसको अच्छे से क्रम कोट करके फिनिशिंग के साथ रेडी कीजिएगा। फ्रेंड्स video लंबी ना हो जाए और ये video मैंने अपने होम टाउन आने से पहले शूट किया था और स्पेस की मोबाइल में प्रॉब्लम हो रही थी क्योंकि बहुत सारी वीडियोस शूट करके पहले भी रखनी थी ताकि आपके साथ रोजाना शेयर कर पाऊँ, आपको कोई गैप ना हो, आपको कोई परेशानी ना हो। तो स्पेस की प्रॉब्लम की वजह से ना मैंने आइसिंग का बहुत सारा पार्ट छोड़ दिया। वैसे मैं रोजाना आपको ये सिखाती हूँ तो सोचा मेन मेन क्लिप्स आपके साथ शेयर कर देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, व्हाइट कलर की क्रीम से इसकी क्रम कोटिंग करी और फिर क्रीम के अंदर पिंक जेल कलर डाल करके एक लाइट सा पिंक शेड बना करके मैंने इसकी फाइनल आइसिंग कर दी। और स्क्रैपर से आपको इसी तरीके से बिल्कुल हल्के हाथों से केक के साइड में पकड़ना है और बस एक्स्ट्रा क्रीम को रिमूव करते जाइए और बढ़िया सी आपको फिनिशिंग कर देनी है। और फिनिशिंग करने में कोई दिक्कत आती है तो आप स्क्रैपर की मदद ले सकते हैं, जिगजैग स्क्रैपर या कोई ब्रश की मदद से पैटर्न भी बना सकते हैं। ये सब मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ तो आज ज्यादा इस पर बात नहीं करेंगे।
और फटाफट से अपनी डेकोरेशन करेंगे। तो यहाँ पर टॉप पर मैंने स्क्रैपर से इस पे डिजाइन बना लिया है और आज ना मैं एक अलग सा ही नोजल यूज करके आपको अलग सी ही डेकोरेशन करना सिखाऊंगी। मतलब fril वाला नोजल होगा लेकिन मजा आ जाएगा आपको। तो हो गया है ये डिजाइन भी रेडी। अब यहाँ पर फ्रेंड्स जो हमारे पास थोड़ी सी क्रीम बची हुई है इसको हम पाइपिंग बैग में भरेंगे और यहाँ पर आज मैं नोजल ये वाला ले रही हूँ। ये देखिए, ये यू शेप का नोजल होता है, काफी बड़े साइज का होता है और ये सनफ्लावर नोजल जैसा ही होता है, मतलब ये वही नोजल है लेकिन बड़े साइज का होता है। और इसके अंदर मैं अपनी क्रीम भर रही हूँ और यहाँ पर ध्यान आपको ये देना है कि क्रीम का टेक्सचर एकदम स्टिफ नहीं होना चाहिए। अगर आपको लगता है बहुत टाइट है तो थोड़ी देर उसे रूम टेम्परेचर पर छोड़िए, एक दो ड्रॉप पानी का भी डाल सकते हैं जिससे वो सॉफ्ट हो जाए, क्योंकि बहुत टाइट अगर क्रीम हुई ना तो आपके इसमें ना ब्रेक्स आएंगे और वो फिर आपके डिजाइन को खराब कर देंगे। तो यहाँ पर ये यू शेप का जो नोजल है इससे अब मैं देखिए थोड़ा सा लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट घुमाते घुमाते ये बहुत ही प्यारा सा fril वाला डिजाइन बनाऊंगी। सीधा भी आप बना सकते हैं बट हल्का हल्का लेफ्ट राइट करने से देखिए कितनी प्यारी वेव सा डिजाइन बन रहा है और मतलब बहुत ही ऑसम सा इफेक्ट आपके केक पर आएगा और मतलब देखने वाला भी सोचेगा कि भाई कैसे बनाया। और एंड में थोड़ा सा ध्यान से उसे उठाइएगा क्योंकि जॉइंट पर ना ये बहुत ज्यादा क्लियर नहीं होना चाहिए। और यहाँ पर देखिए मैंने पर्पल कलर की क्रीम बनाई है, डार्क पर्पल, और जब मैंने नोजल में भरा ना तो फूल अच्छा नहीं बना, जॉइंट पे ही बनाया था बट अच्छा नहीं बना। सोचा अभी इसे बना देती हूँ, बाद में इसे रिप्लेस करूंगी, आगे का काम करती हूँ। यहाँ पर प्रॉपर ना गैप छोड़ते छोड़ते मैं छोटे छोटे रोजेट इसी fril के अंदर ही बना रही हूँ। ये देखिए तो बहुत ही प्यारा सा एक अलग डिजाइन है, आपने इस तरीके का डिजाइन देखा नहीं होगा और आज ये देखिए अलग सा। और जो फ्लावर हमारा गड़बड़ हुआ था ना उसको अभी मैं यहाँ से उठाऊंगी और इसके ऊपर दोबारा फ्लावर बनाऊंगी, क्योंकि कई बार क्या होता है अच्छी केक हो, पूरी डिजाइन बढ़िया और एक कोई ऐसा नजर बट्टू दिख जाए ना तो वो ध्यान वहीं पर खींचता है कि भाई ये खराब बना है। लोग वो नहीं देखेंगे जो अच्छे बने हैं, जो खराब बना है ना ध्यान वहीं जाएगा। तो मैंने उसको हटाया है इसीलिए और फिर से एक और फ्लावर बना लिया है सो that ये एकदम सारे फ्लावर सिमेट्री से बने। और अब ना इनके आसपास बनाएंगे ग्रीन पत्ते। तो मैंने पाइपिंग बैग में ग्रीन कलर की क्रीम भर ली है और अब बस फ्लावर्स के साइड में इस तरीके से पहले एक साइड पत्ते बनाएंगे, हल्का हल्का वाइब्रेट करते हुए बाहर की तरफ खींचेंगे और क्रीम का टेक्सचर यहाँ पे भी सॉफ्ट होना चाहिए तभी पत्ता जो है वो पॉइंटेड बनेगा। और अब अपोजिट डायरेक्शन में भी ऐसे ही पत्ते बना देंगे। तो कलर कॉम्बिनेशन आप देखिए, pink, purple and white. Pink मैंने वैसे इसलिए यूज किया था क्योंकि ड्रैगन फ्रूट का कलर भी पिंक होता है, ग्रीन भी उसमें होता है, बट पर्पल कॉम्बिनेशन के लिए किया है। तो ये पत्ते हमने बना लिए हैं। अब सेम इसी पाइपिंग बैग से ना जिसमें बड़ा वाला नोजल हमने fril वाला लगाया था, नीचे की तरफ मैं बॉर्डर पर भी ऊपर नीचे ऊपर नीचे वेव का डिजाइन बनाऊंगी। वैसे बाद में बनाकर मुझे ये कुछ उतना जमा नहीं, शायद स्टार नोजल से बनाती तो अच्छा लगता, बट क्योंकि मैं एक सिमेट्री देना चाहती थी fril नोजल की ही आपके साथ, तो बस इसीलिए डिजाइन बनाई है। और इसमें भी मैंने पर्पल कलर के देखिए फ्लावर बना लिए हैं, बिल्कुल वैसे ही जैसे ऊपर बनाए थे। और यहाँ पर ये देखिए इस तरीके से आपको प्रॉपर गैप में फ्लावर्स बनाने हैं।
और ये बहुत ही प्यारा लग रहा है। पास में इसके भी ग्रीन ग्रीन पत्ते बना देते हैं जैसे ऊपर बनाए थे, सो दैट सिमेट्री में बना रहे। तो सिंपल सी नोजल से ही कितना अलग सा इफेक्ट आपके केक पर आ गया, आप देख सकते हैं। और ऐसे केक्स बेकरी में कहाँ मिलेंगे फ्रेंड्स, आप खुद सोच के बताइए। कभी कोई बेकरी वाला भैया ऐसा वाला काउंटर टॉप पर अपने केक नहीं रखता है, वो लोग सिर्फ वो Chocolate garnishing वाले बना बना करके रखते हैं। यहाँ पर देखिए एक पत्ता मेरा बिगड़ गया, फिर उसे ठीक किया। और अब इसके सेंटर में मैंने एक हैप्पी बर्थडे का सुंदर सा टैग लगा दिया, क्योंकि ये बर्थडे का ही केक का ऑर्डर था। और साइड में कलर कॉम्बिनेशन को देखते हुए व्हाइट कलर के पर्ल्स इस पर एडिबल वाले लगा रही हूँ। आप गोल्डन भी लगा सकते हैं, बट व्हाइट से देखिए कितना प्यारा इफेक्ट इस केक पर आ रहा है। और आजकल तो मार्केट में इतने सुंदर सुंदर स्प्रिंकल्स मिलने लगे हैं केक की डेकोरेशन के कि आप अपनी चॉइस के हिसाब से ले आइए, बस पॉकेट में आपके माल होना चाहिए। क्योंकि आजकल का फंडा तो ये है कि अगर आपके पास पैसा है तो आप भगवान जाने बाजार से क्या क्या नहीं खरीद के ला सकते। तो यहाँ पर देखिए मैंने पर्पल कलर के फ्लावर्स के ऊपर भी एक एक मोती लगा दिया है। और मैं कुछ नहीं बोलूंगी, केक आप खुद ही बताइए फ्रेंड्स कितना सुंदर लग रहा है, सिंपल सोबर एंड कितना प्यारा कलर कॉम्बिनेशन है, मुझे ये बहुत सुंदर लगा। और फाइनली फिर मैंने पंप के अंदर लस्टर डस्ट जो होती है सिल्वर वाली, वो डाल करके जब इस पर स्प्रे किया ना, तो मैं बता नहीं सकती इतनी प्यारी इस पे शाइन आ गई। मतलब कैमरे में पता नहीं ये दिख रही है कि नहीं दिख रही, पिंक कलर के ऊपर और व्हाइट कलर के ऊपर जब ये सिल्वर स्प्रे जाता है ना तो दिल खुश हो जाता है, इतना मतलब प्यारा शाइनी सा इफेक्ट आता है। जैसे हम मेकअप करते हैं और हाईलाइटर लगा लेते हैं ना बाद में, बिल्कुल केक पर भी हाईलाइटर लगा देते हैं। और ये हो गई हमारी पूरी तरीके से केक रेडी। और कितना प्यारा, मतलब मैं बार बार बोल रही हूँ फ्रेंड्स, यकीन मानिए मुझे वाकई में वो केक बहुत ही सुंदर ज्यादा लगा। और जिनको दिया ना उनको भी बहुत अच्छा लगा। उन्होंने बोला भी कि ऐसा केक भैया कहीं नहीं देखा, आपने जो डिजाइन बनाई है ऊपर अलग सी ही है। वो एक्चुअली केक के डिजाइन को लेके काफी पर्टिकुलर है, तो जो पर्टिकुलर है उनको भी हमने अपना स्पेशल, अ, मतलब बना करके दिया है। तो आई होप फ्रेंड्स आज की केक की डेकोरेशन से, आज की इस रेसिपी से, आज के मेरे कलर कॉम्बिनेशन, मेरे नोजल के यूज से आपने बहुत कुछ नया सीखा होगा। और ये नोजल जहां भी मिले आप लेके आइए, सनफ्लावर का बड़ा साइज का नोजल है ये। तो देरी किस बात की फ्रेंड्स, video पसंद आ गई है तो लाइक शेयर तो कर ही दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इंस्टाग्राम फेसबुक पर भी फॉलो कर लीजिएगा। और हाँ, तारामधु डायरीज को विजिट कीजिए फ्रेंड्स, वहां पर मैं अपने होम टाउन के बहुत ही धमाकेदार व्लॉग्स वगैरह शेयर कर रही हूँ। और अब आप पूछेंगे मैम इस केक को आपने कितने में दिया, तो ये केक मेरा फाइव हंड्रेड रुपीज में गया था, क्योंकि मेरा ड्रैगन फ्रूट ही काफी कॉस्टली मुझे मिला था, वन सेवेंटी फाइव का ही मिला था वो शायद।
चीज़ें हम यूज़ करते हैं, मटीरियल जो फ्रूट फिलिंग में यूज़ करते हैं, उन सभी के हिसाब से हमें कॉस्टिंग करनी चाहिए। वैसे कॉस्टिंग के ऊपर एक डिटेल video आने ही वाला है, तो उसे भी देखिएगा। और, और तो कुछ नहीं फ्रेंड्स, कल फिर मिलूंगी कुछ और नया सा आपके लिए धमाकेदार सा लाऊंगी। आप लोगों को पसंद आता है तो आप लोग वीडियोस देखा कीजिए और बस यही एक रिक्वेस्ट है। चलिए बाय बाय, टेक केयर।